हेलो फ्रेंड्स, जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेड करेंगे एक मोस्ट पॉप्यूलर स्ट्रीट फूड की रेसिपी जी हाँ, आज हम बनाएंगे सब की फेवरेट दही पूरी चाट तो चलिए, सुरू करते हैं आज सान फूड रेसिपीस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूले दही पूरी चाट बनाने के लिए हमने रेडी मेट पानी पूरी वाली पूरी ली है तो सबसे पहले हम इन पूरीों में इस तरह से होल कर लेंगे सारी पूरी में हमें इसी तरह से होल कर लेने हैं पूरी की स्टफिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइस के बोईल किये हुए आलू लिये हैं इन आलू को हमने मेशर की मदद से अच्छे से मेश कर लिया देखिए आलू को मेश करने के लिए आप फोक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इन आलू में हम एट करेंगे एक चोथाइ टीस्पून लालमिच पाउडर एक चोथाई टीस्पून नमक, एक चोथाई टीस्पून चाट मसाला और एक चोथाई टीस्पून जीरा पाउडर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये देखिए हमारी आलो की जो स्टफिंग है वो तयार है अब हम दही पुरी का दही बना लेते हैं तो इसके लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम दही लिया है इसमें हम एट कर देंगे 1.5 टेबल स्पून पीसी हुई चीनी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर दही आपके ज़्यादा खटी हो तो आप चीनी की मातरा बढ़ा सकते हैं तो हमारी दही पूरी की दही भी तयार है तो चलिए अब हम चाट तयार कर लेते हैं तो हमने जिन पूरियों में होल किये हैं उसमें हम एट कर देंगे हमारी तयार की हुई आलू की स्टफिंग अब हम इसमें एट कर देंगे दही पूरी का दही तक्रीबन हम इसमें हाफ्टे बस पुन जितना एड़ कर रहे हैं और एड़ करेंगे बारी कटी हुई प्याज साथ ही में एड़ कर देंगे बारी कटी हुई टमाटर अब हम इस पर एड़ करेंगे चाट की चटनी तो हमने यहाँ पर खटी मेठी इमली की चटनी एड़ करनी है देखे चाट की चटनी घर पर कैसे बनाए उसकी वीडियो हमने ओल लेड़ी अपलोड की है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी साथ ही में हम इसमें एड़ कर देंगे हरे धनी और पुदीने की चटनी और फिर से हम इसमें एड़ कर देंगे दही तो अब हम तक्रीबन एक टेबल स्पून जितना दही एड़ करेंगे इसमें अब इस पर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला इसी के साथ स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर अब इसे गानिश कर लेंगे तो गानिशिंग के लिए हम इसमें एड़ करेंगे बारिक बेसन की सेव इसी के साथ हम गानिशिंग के लिए इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया तो खाने के लिए तयार है सब की पसंदिदा दही पूरी चाट वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें फिर मिलेंगे जाइका इंजिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई